हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए pasta chips की रेसिपी। ये बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही यमी लगते हैं और ये बहुत ही कम सामान में बन जाते हैं। मतलब इसको बहुत ही आसानी से मैंने बनाया और ये trending में चल रहा था तो मैंने सोचा ट्राई कर लेते हैं इसका टेस्ट कैसा आता है। तो बिल्कुल पैकेट फ़ूड की तरह आता है, जो पैकेट में चिप्स मिलते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले पास्ता को बॉयल कर लिया है और आप चाहे तो इसमें नमक भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पास्ते, पास्ता बॉयल हो चुका था मेरा, तो मैं इसको छान के निकाल ली हूँ, ये देखिए। और ये हल्का सा ठंडा हो चुका है, मतलब ठंडा हो चुका है पूरी तरह से। और मैंने इसमें तेल डाल दिया है दो चम्मच के करीब, छोटे चम्मच। और फिर मैंने डाला यहाँ पे मैगी मसाला। आप चाहे तो पेरी पेरी मसाला डाल सकते हैं या फिर कई तरह के मसाले आते हैं, आप कोई भी मसाला ले सकते हैं। और मैंने थोड़ा सा इसमें नमक डाला है और यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्च डाला है। अगर आपको तीखा चटपटा चाहिए तो आप लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो बस इसको मिक्स मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे देखिए ये मिक्स हो चुका है अच्छे से। तो अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने तेल रख दिया था गर्म होने के लिए। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है, तो अब इसे फ्राई कर लेंगे। तो आप चाहे तो इसे माइक्रोवेव भी कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ मीडियम फ्लेम पे। और इसका थोड़ी देर बाद कलर चेंज हो जाएगा, तो ऐसे ही हम फ्राई कर लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, बहुत ही यमी लगते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसका कलर चेंज हो गया है और हमारा पास्ता भी फ्राई हो चुका है। तो अब हम निकाल लेंगे और बाकी के बचे हुए पास्ता हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। तो इसको भी हम फ्राई कर लेते हैं उसी तरह से। तो अगर आपको स्पाइसी पसंद है तो आप लाल मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं, जीरा, काली मिर्च और कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं एक चम्मच, और अच्छे से मिक्स करके और फ्राई कर लीजिए। बहुत ही स्पाइसी बन जाएगा और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा। ये देखिए बहुत ही टेस्टी दिख रहा है। तो सच में बहुत ही क्रिस्पी बना था। आप चाहे तो इसके ऊपर चीज़ ग्रेट करके डाल दीजिए, चीज़ ही बन जाएगा, या फिर मेयोनीज के साथ भी इसको खा सकते हैं। और ये बिल्कुल पैकेट का फूड जो आता है चिप्स, बिल्कुल उसी तरह था, बहुत ही यमी था। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और आप देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी है ये। तो बाय बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक अगले नई रेसिपी के साथ।